दीपावली पर्व है रोशनी का, उमंग का, मिठाइयों का, और दीपावली पर्व है जब दुनिया भर के देश जो हैं वो राजनीतिक कूटनीति को भी निभाते हैं। जी हाँ, दीपावली न सिर्फ भारत में मनाई जाती है बल्कि कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो मनाते हैं, तो उधर अमेरिका के व्हाइट हाउस में भी दीपावली सेलिब्रेट की जाती है। तमाम राजदूतों में भी आपने दीपावली सेलिब्रेशन की तस्वीरें देखी। अमेरिका में 5 नवंबर को राष्ट्रपति का चुनाव होना है। डोनाल्ड ट्रंप कैंडिडेट हैं, दूसरी तरफ कमला हैरिस हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने भी दिवाली मनाई और कमला हैरिस ने भी दीपावली सेलिब्रेट किया है। डोनाल्ड ट्रंप की दीपावली को लेकर बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है और इसकी वजह यह है कि न सिर्फ उन्होंने दीपावली मनाकर हिंदुओं के प्रति और हिंदू परंपरा, हिंदू धार्मिक रीति रिवाजों के प्रति अपना लगाव दिखाया, बल्कि यहाँ पर उन्होंने इसी दीपावली सेलिब्रेशन के दौरान उन्होंने बांग्लादेश में हो रहे हिंदुओं पर हमले का जिक्र किया और साथ ही कहा कि बांग्लादेश में जिस तरह से हिंदुओं पर, ईसाइयों पर और अल्पसंख्यकों पर इस वक्त उनके खिलाफ हिंसा हो रही है, उन पर अत्याचार हो रहा है, वो पूरी तरह से गलत है, निंदा योग्य है। खुले तौर पर राष्ट्रपति ट्रंप से जब ये पूछा गया क्या उनके कार्यकाल में ऐसा नहीं होता, तो ट्रंप ने कहा नहीं, अगर अमेरिका में मेरी सरकार होती तो मेरे कार्यकाल के दौरान ये स्थिति नहीं बनती। उन्होंने ये भी कहा कि मौजूदा जो सरकार है, जो बाइडन की सरकार, उस सरकार में अमेरिका में रह रहे हिंदुओं की और साथ ही दुनिया भर के हिंदुओं की अनदेखी की गई है। तो ट्रंप किसी भी मुद्दे पर खुलकर बोलते हैं और इस बार भी जो खुलकर उन्होंने कहा है, हिंदुओं को लेकर अपनी भावना सामने रख दी है, तो यही माना जा रहा है कि हिंदुओं को न सिर्फ अमेरिका में रह रहे हिंदुओं को बल्कि अमेरिका के बाहर रह रहे हिंदुओं का दिल जीतने की भी ये कोशिश है ट्रंप की। डोनाल्ड ट्रंप ने और क्या कहा ये भी आपको बता देते। ट्रंप ने कहा कि इजराइल से लेकर यूक्रेन तक और हमारे दक्षिणी सीमा तक ये बाइडेन और कमला प्रशासन एक दुखांत कहानी रही है, लेकिन हम अमेरिका को फिर से मजबूत बनाएंगे और ताकत के माध्यम से शांति वापस लाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि उनका प्रशासन हिंदू अमेरिकियों को कट्टरपंथी लेफ्ट के धार्मिक विरोधी एजेंडे से बचाएगा। उन्होंने यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अपने संबंधों, व्यक्तिगत संबंधों का भी जिक्र किया और कहा कि हम आपकी स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ेंगे, मेरे प्रशासन के तहत हम भारत के साथ अपनी महान साझेदारी को और ज्यादा मजबूत करेंगे और मेरे अच्छे मित्र प्रधानमंत्री मोदी के साथ संबंधों को भी मजबूत करेंगे। पीएम मोदी के साथ डोनाल्ड ट्रंप का जो संबंध है, इन दोनों के बीच की जो केमिस्ट्री हमने देखी है इससे पहले भी, वो अलग लेवल की ही है। न सिर्फ राजनीतिक बल्कि निजी व्यक्तिगत संबंध भी दोनों के बीच कई बार सामने आते रहे हैं। प्रधानमंत्री भी जिक्र करते रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप उनके बहुत अच्छे दोस्त हैं। वहीं डोनाल्ड ट्रंप भी पीएम मोदी से अपनी दोस्ती को लेकर बातें रखते रहे हैं। और साथ ही साथ उन्होंने एक और बात कही है ट्रंप ने कमला हैरिस की नीतियों को लेकर। उन्होंने कहा कि मौजूदा उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की नीतियाँ बहुत ही गलत हैं, खासकर व्यवसायियों को लेकर, जिन्होंने अतिरिक्त नियम और उच्च दर लगा दिए हैं जिससे छोटे व्यवसायियों को नुकसान हुआ है। तो मैं ये भी उल्टू उलट दूंगा जिसकी वजह से लोगों को फ़ायदा होगा। जो छोटे व्यवसायी हैं, जो अर्थव्यवस्था में एक मजबूत कड़ी का काम करते हैं, वो उनको मजबूती देने की नीतियाँ हम लेकर आएंगे। लेकिन जो सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की बात है वो है बांग्लादेश में हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार को लेकर खुलकर कड़ी निंदा करना। भारत में वीएचपी की ओर से इसका स्वागत किया गया है। भारत के कई नेताओं ने डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान का स्वागत किया है और कहा है कि विश्व के और भी कुछ बड़े नेता हैं जिन बांग्लादेश में हो रहे हिंदुओं पर अत्याचार को लेकर अपनी चुप्पी तोड़नी चाहिए और एक स्टैंड लेना चाहिए, जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने स्टैंड लिया है।